आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल के मार्केट का क्या आउटलुक लग सकता है। जैसा कि हमने देखा कि आज एफआई सेलर रहे, डीआई बायर रहे और डीआई ने एफआई से ज़्यादा बाइंग करी। और इस समय आप देखें तो American market more than one percent में नैस्डैक और डाउजोन ट्रेडिंग होते हुए दिख रहा है। वहीं देखें तो एसजीएक्स निफ्टी माइनर कट के साथ ट्रेडिंग हो रहा है। कल के लिए अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी देखेंगे कंटिन्यूअस एक सेलिंग प्रेशर दिख रहा है। कल के लिए आपको ध्यान रखना चाहिए, अगर 38,600 के ऊपर सस्टेन करती है तो एक शार्प अप मूव दिख सकता है। 39,000 39,004 तक के 100 तक के अप मूव दिख सकते हैं। लेकिन इसके वाइस वर्षा याद रखेंगे, अगर 38,400 के लेवल को ब्रेक करता है डाउन साइड में तो फिर ये ट्रेंड कंटिन्यू डाउन साइड में आपको 38,000 37,800 तक के लेवल दिख सकते हैं। इसके साथ ही अगर निफ्टी को देखें तो निफ्टी में जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो 17,000 का है। अगर 16,980 के नीचे मार्केट सस्टेन करती है तो आपको पीई के लिए जाना है, स्टॉप लॉस 30-40 पॉइंट का होना चाहिए। अगर 17,050 के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो इजीली 17,200 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। आई होप ये लेवल आपके लिए इंफॉर्मेटिव है। अगर इस लेवल के को फॉलो करते हैं तो श्योरली कल के ट्रेडिंग ऑप्शन ट्रेडिंग में आप प्रॉफिटेबल होंगे।